अपीलकर्ता पर धारा तीन सौ सत्तासी के तहत अपराध करने का आरोप लगाया गया था। चार सौ बीस आर पी सी और पच्चीस आर्म्स एक्ट के आदेश दिनांक बीस सात दो हज़ार चार द्वारा। फुल स्टॉप अभियोजन ग्यारह गवाहों का हवाला दिया था,
जिनमें से अभियोजन पक्ष ने पाँच गवाहों का परीक्षण किया था।
सी आर ए संख्या दो हज़ार आठ। पाँच गवाहों की जांच नहीं की जा सकी क्योंकि वे मृत थे और एक गवाह था अभियोजन पक्ष द्वारा जांच नहीं की गई। फुल स्टॉप अपीलकर्ता ने अपने बचाव और विद्वान विचारण में दो गवाहों का परीक्षण किया। सबूतों पर विचार करने के बाद अदालत अभियोजन पक्ष द्वारा रिकॉर्ड, साथ ही बचाव और दोनों पक्षों की सुनवाई, दोषी और सजा अपीलकर्ता जैसा कि ऊपर उल्लेख किया गया है। फुल स्टॉप पैरा चूंकि यह दोष सिद्धि की अपील है, इसलिए साक्ष्य का मूल्यांकन किया जाना आवश्यक है, यह पता लगाने के लिए कि क्या विद्वान विचारण न्यायालय ने सही सराहना की है सबूत और आगे कि अपीलकर्ता को सबूत के आलोक में दोषी ठहराया जा सकता है। अभियोजन पक्ष द्वारा अभिलेख पर लाया गया। फुल स्टॉप यह अभ्यास किया जा सकता है केवल यदि यह न्यायालय द्वारा दिए गए साक्ष्य के प्रासंगिक भागों पर ध्यान देता है। Full stop Hussain P W ने कहा कि वह अभियुक्त को जानता है। फुल स्टॉप तीन एक उन्नीस सौ अट्ठानवे को वह अपनी पत्नी, बच्चों और पिता के साथ पोंगल में अपने घर पर था। फुल स्टॉप वह घर की ऊपरी मंजिल पर था और शाम करीब सात बजे अपीलकर्ता ने अपने घर में प्रवेश किया और अपने घर के बारे में पुष्टि की।
पिता फुल स्टॉप अपीलकर्ता के साथ अन्य व्यक्ति भी था जो रह गया बाहर फुल स्टॉप उसके पिता ने उसे बताया कि वह नमाज़ पढ़ रहा था फुल स्टॉप उसने आ बाहर ऊपरी मंजिल के बरामदे में और उस समय अपीलकर्ता था अपने घर के द्वार के पास खड़ा है फुल स्टॉप उसने उसे आने के लिए कहा नीचे फुल स्टॉप पैरा अपीलकर्ता और उसके सहयोगी के पास बारह बोर की बंदूकें थी फुल स्टॉप अपीलकर्ता ने उसका हाथ पकड़ा और महीने के बारे में पूछा फुल स्टॉप उसने उत्तर दिया कि यह एक महीने का उपवास था और फिर आरोपी चंदा मांग रहे थे फुल स्टॉप वह था एक मुखौटा पहने हुए फुल स्टॉप उसने अपीलकर्ता के चेहरे से नकाब उतार दिया सी आर ए संख्या 2008 और उसे पहचान लिया फुल स्टॉप पहचाने जाने के बाद अपीलकर्ता कभी कभी माथे पर तो कभी सीने पर बंदूक तान दी फुल स्टॉप उस दौरान इस दौरान उसकी पत्नी लगातार अपीलकर्ता से उसे छोड़ने की गुहार लगाती रही फुल स्टॉप अपीलकर्ता पैसे की मांग कर रहा था और जब उन्होंने बताया कि वे नहीं थे अपीलकर्ता के पास पैसा था और उसने उसे पशुधन अपीलकर्ता को ले जाने के लिए कहा। स्थानीय बोली में जवाब दिया कि पशुधन के साथ क्या किया जाना है। इसके बाद आरोपित फरार हो गया फुल स्टॉप सुबह पाँच बजे वह मायके चले गए आर्मी कैंप पोंगल और उन्हें घटना की जानकारी दी फुल स्टॉप उसके बाद वह आर्मी मेजर से मिलने उखराल गए फुल स्टॉप जब वह आर्मी कैंप में थे पाँच मिनट के बाद हनीफ ने वहां आकर पहले भी बयान दिया था सेना फुल स्टॉप उखराल से वह पोंगल स्थित अपने घर चला गया फुल स्टॉप उनके पिता बीमार पड़ गए। उस दिन उन्हें इलाज के लिए रामबन ले जाया गया, जहां वे रहे उसके साथ चार पाँच दिनों के लिए फुल स्टॉप समाप्त।